डॉक्टर भीम्राव अंबेटकर अनुसूची जाती आवाज से विद्याले भागलपूर के छात्रों ने शैक्षनी का राजक्ता और मूलभू सुविधाओं की मांग को लेकर समाहर नाले में प्रदर्शन किया छात्रों का कहना था कि हमें ना तो पीने का साफ पानी मिल पा रहा है और ना ही खानी की कोई सुविधा है समय पर परिक्षा नहीं ली जाती है और हम लोगों के साथ सौतेले पन का वैवहार किया जाता है इस दौरान प्रशासन और छात्रों के बीच नोगजोग भी होती रही है और वहाँ SDO, DTO, AHDO के अलावा कही अन्य पताधीकारी भी मौजूद थे छात्रों की शिकायत थी कि जिलाधीकारी सुबरत कुमार सेन ने इसके पहले सारी समस्या इदूर करने का अश्वासन दिया था पंदर दिन बाद भी समस्या का समाधान नहीं होने पर छात्रों का गुस्सा फूट पड़ा और DM कारियाले के सामने नारे बाजी की इतना ही नहीं आकरोशी छात्रों ने कचेरी चौक को भी घंटों जाम कर दिया वस्तमें अफरत अफरी मच गई जब फाटक तोड़ते हुए छात्र DM के कारियाले तक पहुँच गए छात्रों को काबू करने के लिए CIT और पुलिस को भारी मशकत करनी पड़ी पहुँच नहीं है सब खूल लेगा लेकिन ँट नहीं है सब खूल लेगा लेकिन इसन इहाँ हुँच नहीं हुआ भागलपूर के सीनिया रिस्पी बाबु राम ने पद्भार ग्रहन करने के बाद सबसे पहले अनुसूशित जाती जन जाती महिला थाना का निरिक्षन किया और वहां की समस्याओं से अवगत हुए उन्होंने चाहर दिवारी के आस्पाद अतिक्रवन कारियों के अवेध कब्चे को गंभीर्था से लेते हुए इसे जल्द हटाने का निर देश दिया उन्होंने वहां हो रहे भवन निर्मान के कारियों का जाइजा भी लिया और गुनवत्ता का विश्यज ध्यान रखने का निर्देश दिया एजसपी ने शस्त्रागार में रखे शस्त्रों का निरिक्षन करने के बाद जवानों का होसला बढ़ाते हुए कहा कि हम दूसरों की रख्षा के लिए हैं और ये हत्यार हर समय तयार रहना चाहिए इस दौरार उन्होंने शस्त्रागार के अधिकारी को शस्त्रों की सुरक्षा को लेकर कई आवश्यक निर्देश भी दिये जिले बाद के समय दहां का हम लोग प्रयास करेंगे कि जल्दी बादरी कम्प्लीट हो और पुलिस लाइन के बहुत सारे अन्याने कर रहे हैं जिनका काम हो जिनका दिरिक्षन हम लोग कर रहे हैं जिले में शराब बंदी को सफल बनाने के लिए पुलिस जहां हर संभव प्रयास कर रही है तो वही धंदेबाज इसकी तसकरी करने से बाज नहीं आ रहे है DSP विधी वेवस्ता डॉक्टर गौरफ कुमार ने गोपनी सूचना के आधार पर वहन शेकिंग के दौरान एक ओटो से भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब बरामत की है डॉक्टर गौरफ कुमार ने बताया कि बाइपास टियोपी के सामने सगन वहन जाश अभियान चलाया जा रहा था कि इसी दौरान तीन तसकरों को एक ओटो से इंपेरियल ब्लू ब्रांड की 161 बोतल के साथ गिरफतार कर लिया गया शराब की ये बोतले जारकंट से गोड़ा लाई जा रही थी जिसकी डिलेवरी भागलपूर के परवत्ती में होनी थी गिरफतार तसकरों में परवत्ती का दीपाली कुमार, सहदेव कुमार और बीरुदास बताया जा रहा है डेसपी ने असपश्ट कहा कि शराब पीने और इसका धंदा करने वाले तसकरों पर इस तरह की कारवाई जारी रहेगी कोरोना वाइरस के खिलाफ टीका करण को लेकर किशोरों में भारी उत्सा देखने को मिल रहा है मंगलवार को आनंद्रम धंडनिया स्कूल में किशोरों के साथ आसपास के 15-18 वर्ष तक के युवाओ ने ठीके लगवाए भाश्पानेता मॉंटी जोशी ने ठीका लगवाने वाले किशोरों और उनके परीजनों को बधाई दी उन्होंने इस अभ्यान में बड़ी संख्या में उनकी भागेदारी की अपील करते हुए इस मुहीम के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी को धन्यवाद दिया सब कुछ बहुत स्मूदली हो गया दर्ध भी निवा सबको वैक्सिन लेना चाहिए और प्राइम मिनिस्टर हमारे लिए इतना कर रहे हैं वसके लिए बद थांकियो सिपाही प्रशिक्षन विद्याले के प्रतीक मैदान में प्रशिक्षू सिपाईयो के बीच एक दिवस से फुटबॉल मैच खेला गया जिसमें टीम बी ने टीम ए दो गोल से को पराजित कर दिया दोनों ही टीमें अंत तक मैदान में डटी रही और संघर्ष करती रही अंतिम्छन तक दोनों ही टीम के खिलाडी मैदान में जमे रहे समय समात होने पर कोई न लेश कुमार ने विजेता वा उप विजेता की टीम को ट्रॉफी दे कर पुरस्कृत किया मोहके पर सिपाही प्रशिक्षन विद्याले के डीएसपी संतोष कुमार राश कुमार जह पी एलाई अनिल कुमार इंस्पेक्टर प्रवीन जह इंद्रदेव पासवान समेत अन्य पुलिस कर्मी मौजोद थे आनंद महीं बतावरन में फरसिक्षन देने का काच किया है। बिना मास्क लगाए 26 लोगों से 1300 रुपे जुर्माना भी वसूला गया। नवगच्षिया में इसमाइलपूर छोटी परवत्ता के ग्रामिनों ने डियेम वर्वर्य पुलिस पताधीकारियों को आवेदन दे कर इसमाइलपूर के थानाध्यक्ष मनी पासवान पर गंभीर आरोप लगाए है। सुगो मंडल सही 24 लोगों का कहना है कि थानाध्यक्ष मनी पासवान की मिली भगस से गुरुदेव मंडल, कमलेश्वरी मंडल और बाबूलाल मंडल ने फसल उजार कर उनकी जमीन पर कबजा कर लिया है। उनकी सरसोगी लगी फसल को ट्रैक्टर से जोत कर जमीन पर कबजा कर लिया है। इसकी शिकायत लेकर जब वे इसमाईल पूर थाना पहुचे तो वहां से थानाध्यक्ष ने उन्हें भगा दिया। इधर थानाध्यक्ष मनी पास्वान ने कहा कि आरोप को निराधार बताते हुए कहा कि जमीन मालिक ने ही अपनी खेट की जुताई कराई है। सुल्तान गंश के कृष्णानध स्टेडियम में जहनवी गंगा क्रिकेट टूर्णामेंट का पहला मैश बर्यारपूर एवं अजगे मिनार फाइटर 11 बी के बीच खेला गया। टूर्णामेंट का उधगाटन विधायक प्रोफेसर डॉक्टर ललित नारायन मंडल नगर्व सभापती निलम देवी टूर्णामेंट के अध्यक चजीत कुमार ने सन्युक्त रूप से किया। वह मौजूद लोगों ने मैच का भरपूर आनन लिया और इसके लिए आयोचक को बढ़ाई दी।